नमस्कार दोस्तों, हरे कृष्णा, राधे राधे। Vrat Vidhi Upay में सभी लोगों का स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज हम बात करेंगे मोक्षदा एकादशी व्रत कथा के ऊपर। मार्गशीर्ष मास के शुक्ल पक्ष के एकादशी को मोक्षदा एकादशी या मोक्षदायिनी एकादशी नाम से जाना जाता है। महाभारत के युद्ध के समय भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को गीता के उपदेश तथा गीता ज्ञान इसी तिथि में दिए थे। इसी कारण से मोक्षदा एकादशी को गीता जयंती के नाम से भी जाना जाता है। भगवान श्री कृष्ण के आज दामोदर रूप का पूजा की जाती है और इस व्रत से विधि विधान से पूजा करने से अपना और पूर्वजों का दोनों का ही नरक यंत्रणा से मुक्ति मिलती है। यह जीवन में सुख समृद्धि के साथ रहते हैं और मृत्यु के बाद मोक्ष लाभ होते हैं। जबकि यही व्रत जो भी हमारे पूर्वज आज के नरक यंत्रणा भोग कर रहे हैं या अपने कर्मों के वजह से बहुत ही तकलीफ में है, उनको मुक्ति प्रदान करने के लिए भी मोक्षदा एकादशी का व्रत पालन करने की विधान है। आइए आप सुनते हैं मोक्षदा एकादशी का व्रत कथा। उत्पन्ना एकादशी का संपूर्ण वृत्तांत सुनने के बाद धर्मराज युधिष्ठिर ने भगवान श्री कृष्ण से कहा, हे मधुसूदन, आप तो तीनों लोगों का स्वामी है, सबको सुख देने वाले और जगत के पति है। मैं आपको नमन करता हूँ। हे देव, आप सभी का हितैषी है, इसीलिए मेरा यह संशय दूर करें कि मार्गशीर्ष शुक्ला एकादशी का नाम क्या है, उस दिन कौन से देवता का पूजा की जाती है और उसकी विधि भी क्या है। भगवान, आप मेरे इन प्रश्नों का विस्तार पूर्वक उत्तर देने के कृपा कीजिए। भगवान श्री कृष्ण ने उत्तर दिया, हे धर्मराज, तुमने बड़ा ही उत्तम प्रश्न पूछा, इससे आपका यश संसार में फलेगा। सो आप ध्यानपूर्वक सुने। मार्गशीर्ष शुक्ल एकादशी अनेक पापों को नष्ट करने वाली है। इसका नाम मोक्षदा एकादशी है। इस दिन दामोदर भगवान का धूप, दीप, नैवेद्य आदि से भक्तिपूर्वक पूजा की जा करना चाहिए। अब मैं एक अति प्राचीन कथा सुनाता हूँ कि किस प्रकार से इस एकादशी का व्रत करने से नरक गए हुए माता पिता पुत्रादि को स्वर्ग की प्राप्ति होती है।
गोकुल नामक एक नगर था जहाँ वैखानस नामक एक राजा राज्य करता था। उसके राज्य में चारों वेदों का ज्ञान प्राप्त करने वाले ब्राह्मण रहते थे। वह राजा अपनी प्रजा को पुत्रवत पालन करता था। एक समय रात्रि में स्वप्न आए। राजा ने देखा कि उसके पिता नरक में पड़े हुए हैं और नरक यंत्रणा से मुक्ति के लिए उनको बार बार कह रहे हैं। स्वप्न देख के राजा को बहुत ही दुख हुआ और एक आश्चर्य भी हुआ कि प्रातः काल होते ही राजा समस्त विद्वानों के पास, ब्राह्मण के पास ये सपनों की बात की। राजा ने कहा, हे ब्राह्मण, रात्रि में ये सपनों मैंने अपने पिता को नरक में पड़ा हुआ देखा। उन्होंने मुझसे कहा कि हे पुत्र, मुझे नरक भोग करना पड़ रहा है, यहाँ से मेरी मुक्ति करो। आप लोग मुझे कोई दिशा, कोई तप, कोई दान, कोई व्रत, कोई उपाय जरूर बताए जिससे कि मेरे पिता का मुक्ति हो जाए। उस पुत्र का जीवन व्यर्थ है जिन्होंने अपने माता पिता का उद्धार न कर, कर सके। एक उत्तम पुत्र जो अपने माता पिता तथा पूर्वजों का उद्धार करता है वह हजार मूर्ख पुत्र से अच्छा होता है। राजा के ऐसे वचन सुन के ब्राह्मण ने कहने लगे, हे राजन, यहाँ समीप में भूत भविष्य वर्तमान को जानने वाला पर्वत ऋषि का आश्रम है। आपके सभी प्रश्नों का उत्तर भली भांति वो दे सकते हैं। ऐसा सुनने के बाद राजा मुनि पर्वत मुनि के आश्रम में गए। उस आश्रम में अनेकों शांत चित्त जोगी और मुनि तपस्या कर रहे थे। उसी जगह पर चारों वेदों का ज्ञाता साक्षात ब्रह्मा समान पर्वत मुनि बैठे थे। राजा ने वहां जाकर उनको साष्टांग प्रणाम किया। मुनि ने राजा से उनके आने की प्रयोजन पूछे। राजा ने कहा, हे महाराज, आपके कृपा से मेरे राज्य में सब कुशल मंगल है, परंतु अकस्मात एक विघ्न आ गया है जिससे मेरी हृदय में अत्यंत अशांति हो रहा है। यह सुनकर पर्वत मुनि एक क्षण के लिए अपनी आंख बंद कर लेते हैं और भूत और भविष्य देखते हैं। अपने तपोबल से समस्त भूत भविष्य जानने के बाद मुनिवर कहे, हे राजन, मैंने अपने जोगबल से तुम्हारे पिता का सभी कुकर्म का ज्ञान कर लिया है। उन्होंने पूर्वजन्म में सौत के कहने पर अपनी दूसरी कामातुर पत्नी का ऋतुदान मांगने पर भी मना कर दिए थे। उसी पाप के फल है कि तुम्हारे पिता आज नरक यंत्रणा भोग कर रहे हैं। तब राजा ने बोला, हे महात्म, मेरे पिता का उद्धार निमित्त कोई उपाय बताए। पर्वत मुनि बोले, हे महाराज, हे राजन, मार्गशीर्ष शुक्ल एकादशी में उपवास करके उसकी पुण्य आप अपने पिता के नाम पे संकल्प कर देना। उसी एकादशी के पुण्य फल के प्रभाव से अवश्य ही आपका पिता का मुक्ति होगी।
मुनि के वचनों से सुनकर राजा ने अपनी महल में वापस आ गए और कुटुंब सहित इस दिन मोक्षदा एकादशी का व्रत पालन किया। फिर उपवास किए और अपने समस्त पुण्य के फल अपने पिता के नाम पे अर्पण कर दिया। इसी पुण्य फल के प्रभाव से राजा का पिता नरक यंत्रणा से मुक्त हो गए और उनको स्वर्ग लाभ हुआ। मार्गशीर्ष महीने के शुक्ल पक्ष की इस मोक्षदा एकादशी के व्रत करने वाले के समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं, अंत में उसको स्वर्गलोक की प्राप्ति होती है। इस व्रत से बढ़कर कोई मोक्ष देने वाला अन्य कोई भी व्रत नहीं है। अपना और अपनी पितरों का नरक यंत्रणा से मुक्ति पाने का एकमात्र उपाय है मोक्षदा एकादशी। इस कथा को पढ़ने तथा सुनने से वाजपेय यज्ञ का फल मिलता है। यह व्रत मोक्ष देने वाला है तथा चिंतामणि के समान है। सभी चिंताओं को दूर करने वाली मोक्षदा एकादशी के व्रत पालन जो भी करते हैं, यह जन्म में सुख समृद्धि के साथ रह के मृत्यु के बाद मोक्ष लाभ करते हैं। इतना कहकर भगवान श्री कृष्ण मौन हो गए। मोक्षदा एकादशी के दिन गीता जयंती की भी पालन किया जाता है। कारण मैंने शुरू में ही आप सभी को कहा, इस दिन गीता का विधिवत पूजा करें, पंचोपचार पूजा करें और पूजा के बाद व्रत कथा जरूर सुने। भगवान श्री कृष्ण की कृपा आप सभी के ऊपर रहे, यही कामना करते हुए आज के वीडियो यहीं समाप्त करती हूँ। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए विदाई दे। हरे कृष्णा, राधे राधे।